हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू ब्राइटन यूर एजूकेशन तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नंबर शिस्टम के इंपोटन्ड कोश्टन के बारे में तो फ्रेंड्स यह अन्डेट कोश्टन की सिरीज रहेगी हमारी और आज यह फ्रीदियो में हमारा पार्ट वन ह है what is the place value of five in number देखे फ्रेंट जो भी कोई भी number होता है आप उसे read कैसे करते हैं ऐसी करते है जिरो टेंट थाउजन टेन थाउजन लेक तो सब्सक्राइब हमारे पास यह number है तो हम हमें क्या मालू करा है इसमें कि five की place value क्या होगी मतलब कि five कौन से place पर आ रहा है देखे फ्रेंट्स सबसे फ़हले हमने लिखा जीरो मेंने रही हे हमारे कष़ है यहां पर शीरो हारा है और ह네 हमरा से थाउजन में 4 है और 5 हमारी कहा पर आ रहा है तो हमारी प्लेस वेल्यू क्या होगी place value of 5 क्या होने वाली है 5 हमारा ऐसी और 5 कौन से नंबर पा रहा है हमारा 10,000 पर आ रहा है 1, 10, 100, 1000 10,000 तो 5 हमारा कौन से नंबर पाया 10,000 पर आया तो इसकी हम multiply किस से करेंगे 10,000 से करेंगे तो 5 की 1 से multiply करेंगे 5 and 4, 0 हमारे ऐसी तो यह हमारी 5 की place value आ गई एक और तरीका है जो भी आप से suppose कीजिए 7 की place value आप से मालम कर रहा है तो 7 लिखिए और 7 के आगे कितने नंबर है 1, 2 तो 2, 0 लगा दीजिए ऐसी अगर हमने 5 की value डायरेक्ट निकालते हैं तो 5 लिखेंगे and कितने नंबर हमारे 1, 2, 3, 4 तो 4, 0 लगा दीए 1, 2, 3, 4 तो यह हमारी क्या हो गई place value of 5 5 की place value आ चुकिए तो friends I hope आपको यह question समझ में आ गया होगा अब second question हमारे the sum of the place value of 3 हमें सबसे पहले किस की place value निकालने है 3 की place value निकालने है place value of 3 देखे friends एक तो 3 हमारे यहां पर आ रहा है और एक 3 यहां पर आ रहा है सबसे पहले हम इस 3 की निकालने place value 3 ऐसी हमने लिग दिया कितने नंबर से 1, 2, 3 बाद में 3 नंबर है तो 3, 0 लगा दी हमने क्या बोल रहा है sum place value का जो भी हम 3 नंबर की place value निकालेंगे उसका sum मालूम कर रहा है हमसे देखे यह तो हमारी place value of 3 की first number की आ गई अब second number यहां पर है तो इसकी place value क्या आएगी place value of 3 तो इसकी कितनी आ जाएगी हमारी 3 और 3 के बाद कितना नंबर हमारा है एक तो 1, 0 लगा देंगे अब इन दोनों का हमसे क्या मालूम कर रहा है सब मालूम कर रहा है तो 3000 में आप 30 पिलस करेंगे तो कितना आएगा 0, 3, 0, 3 3000, 30 हमारा इसका answer आ गया है तो friends यह जो भी question है हमारे यह किसी ना किसी entrance exam में आ चुके है तो friends I hope आपको यह वीडियो अच्छी लग रही होगी देखे friends थर्ड कोश्चन है हमारा the difference between the place value of 7 and 3 in the number मतलब की place value सबसे पहले हमें निकालनी है किसकी 7 and 3 की place value निकालनी है फिर उनका क्या करना है हमें difference करना है तो friends सबसे पहले हम निकालते है place value place value of 7 तो 7 की place value कितनी आ जाएगी 7 ac कितने number है 7 के बाद 1, 2, 3 तो 3, 0 लगा दीजी place value of 3 3 कहां पर हमारा है यहां पर है 3 और 3 के बाद कितने number है हमारा है एक number है तो 1, 0 लगा दीजी अब हम से मालम कर रहा है इसका difference तो difference निकाल दीजीए देखे 0 10 में से थिरी गए तो हमारे कितने बच्चा 7 यहां बच्चा हमारा 9 और यहां बच्चा हमारा 6 तो 6, 9, 7 7, 0 इसका क्या आ गया difference आ गया I hope आपको यह question समझ में आ गया होगा अब बात करते हैं हम fourth question की अब fourth question क्या है हमारा the smallest number of five digits देखे friends five digits का smallest number हमारा क्या होता है कितना होता है one हमारा होता है one, ten, seven, eight, thousand ten thousand हमारा क्या होता है five digits का smallest number होता है अब इस question हमारी condition क्या है beginning मतलब की starting कहां से हो रहा है वो three से हो रहा है starting three से हो रहा है तो हमने three लगा दिया और ending कहां से हो रहा है five ending कौन से numbers हो रहा है five से हो रहा है तो friends यह हमारा क्या गया answer आ चुगा है one, two, three, four, five five digits का हमारा यह numbers आ चुगा है तो friends अब बात करते हैं हम अपने fifth question की बहुत important question देखे PCS exam में आ चुगा है 2007 में अब क्या है what is the minimum number of four digit form by using the digit in digit को use करके हमें four digit का हमें क्या बनाना है minimum number मतलब कि छोटे से छोटा number बनाना है देखे friends बच्चे ऐसे करते हैं कि हम सबसे पहले छोटा number देख लेंगे कि zero यहां पर fill लिख लेंगे two fill लेंगे four fill लेंगे seven तो friends यह हमारा गलत है क्यूंकि zero देखे अगर मैं zero five लिखूं तो यह क्या है हमारा five ही है जो कि हमारा किसमे count होता हमारा one digit में count होता है तो अगर हम इसकी बात करें तो two zero two four seven तो मतलब कि यह three digit का number हुआ और हमें क्या मालम कर रहा है four digit का number मालम कर रहा है तो हम क्या ऐसा करेंगे देखे सबसे छोटा number इसमें क्या है हमारा two है वैसे तो zero है मगर zero हम starting में ले देंगे तो वो three digit का बन जाएगा अब उसके बाद आएगा हमारा zero फिर आएगा हमारा four और फिर आएगा हमारा seven तो यह हमारा क्या हुआ four digit का smallest number हो गया वो भी इन चारों number को use कर गये है जो सबसे छोटी संक्या बनेगी है सबसे छोटा number बनेगा वो कितना बनेगा 2047 अब आते आती है friends six question की the sum of the greatest and smallest number of five digit सबसे पहले हम लिखते हैं ग्रेटेस्ट फाइव डिजिट ग्रेटेस्ट नंबर तो क्या होती है five times nine अब आते हैं smallest कितनी होगी 00001 अब मालम कर रहा है हमसे sum तो इनका sum कितना हो जाएगा नाइन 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 और नाइन और वन टैन आ जाएगा तो I hope friends आपको ये समझ में आ गया होगा अब बात करते हम 7th question की अब क्या है हमाद 7th question What is the sum of the square of the digit from 1 to 9 जो 1 से लेकर 9 है उनके square हो का sum मालूम कर रहा है तो देखे friends simple साई इसका formula होता है हमारा 1 upon 6 and bracket में and plus 1 और 2 and plus 1 and क्या है and है हमारे numbers 1 से 9 के बीच में कितने numbers आएगे 9 ही आएगे तो and की value हमारी कितनी है 9 हो गई तो 1 upon 6 हमारा ऐसी and की value कितनी हमारी 9 multiply 9 plus 1 और bracket 2N है तो 2 की multiply हम 9 से करेंगे plus 1 कितना आ गया 1 upon 6 है multiply 9 multiply 10 multiply 2,8 2,9 जा 18 और 1 19 2,5 जा 10 2,3 जा 6 3,3 जा 9 और कितना गया 3,5 जा 15 multiply 19 तो इसके आप जब multiply करेंगे तो कितना हैगा 285 तो friends आपको यह formula याद रखना पड़ेगा तभी आप यह question easily कर पाएंगे तो क्या होता है हमारा 1 upon 6 and bracket में n प्लस 1 bracket में 2 n प्लस 1 n क्या होता है हमारा जास देखिए 1 से लेकर 9 तक के पीच के मालम कर रहा है 1,2,3,4,5,6,7,8 and 9 तो हमारे number कितना होगा है total 9 होगा है इसलिए हमने n की value कितनी ली 9 ली देखिए friends 8 question है हमारा all natural number all natural number हमारे कितना होता है 1,2,3,4 and so on और क्या कह रहा है and 0 0 भी हमारा यह है इसमें 0 भी included है तो वो ऐसे number हमारे क्या कहलाते है whole number क्या कहलाते है whole number friends अब बात करते हैं 9 the number pi is मतलब कि pi कैसा number है rational है या irrational number है तो pi हमारा कैसा है irrational number है अब बात आती है the face value of 8 देखे friends face value जिस भी number के आप से मालुम करेगी तो face value वही होगी और place value क्या होती है कि वो कौन से place पर है और face value मतलब अगर सबसे पहले अगर आप से मालुम कर रहा है कि 8 की face value बताओ तो 8 की face value कितनी होगी 8 ही होगी तो friends यह आज के हमारे 10 questions complete हो चुके हैं तो I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please वीडियो को like करें and channel को subscribe करें thank you